नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Rudra IAS academy. दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। दोस्तों आज के सेशन में, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं आर्कियोलॉजी, जो कि दोस्तों आपका एग्जाम 22 फरवरी 2023 को कंडक्ट कराया गया था, उस क्वेश्चन पेपर की। दोस्तों 2023 में दो एग्जाम हुए थे। एक दोस्तों दिसंबर 2022 का एग्जाम दोस्तों जो कि आपका 22 फरवरी 2023 को हुआ था, और दोस्तों एक आपका जून में हुआ था 2023 में। आज दोस्तों जो हम बात करेंगे वो दिसंबर 2022 का पेपर जो कि 22 फरवरी 2023 को कंडक्ट कराया गया था, उस पेपर के सॉल्यूशन के बारे में। दोस्तों हम लोगों ने अभी तक प्रीवियस वीडियोस के माध्यम से अलग-अलग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को डिस्कस किया है, जिसमें दोस्तों हम लोगों ने अभी तक 2004 से लेके 2015 तक के जो क्वेश्चन पेपर है दोस्तों उनको हम लोगों ने सॉल्व किया था। उसके पश्चात दोस्तों हम लोगों ने बीच में 2021 का क्वेश्चन पेपर जो है उसे भी सॉल्व किया था, और आज के इस सेशन में दोस्तों हम आपसे 2022 दिसंबर का जो क्वेश्चन पेपर है जो कि 22 फरवरी 2023 को जारी किया गया उसकी हम चर्चा करने वाले हैं, उसको हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। इसके पहले कि दोस्तों आज के हम सेशन की शुरुआत करें, जल्दी से दोस्तों आप सभी जुड़ जाइए और मैं बता दीजिए कि क्या आप तक हमारी आवाज और वीडियो क्वालिटी दोनों बेहतर रूप से पहुंच पा रही या नहीं, जिसके पश्चात दोस्तों जो सेशन है उसे हम स्टार्ट करें। बताएं भाई, क्या आप तक हमारी आवाज और वीडियो क्वालिटी दोनों बेहतर रूप से पहुंच पा रही है, बताएं। दोस्तों आपको मैं ये भी बता दूं कि दोस्तों आपका जो जून 2024 में दोस्तों जो आपका एग्जाम होने वाला है, आने वाला जून 2024, उसके लिए दोस्तों हमारे इंस्टीट्यूट की तरफ से, हमारे एकेडमी की तरफ से नया बैच जो है दोस्तों वो जल्द ही स्टार्ट किया जाएगा। वो जो बैच है दोस्तों यह 1 जनवरी 2024 से स्टार्ट होने वाला है। यदि दोस्तों आप भी आर्कियोलॉजी Ugc Net की प्रिपरेशन करना चाहते हैं दोस्तों नेक्स्ट बैच के लिए दोस्तों, तो हमारे इस बैच में आप जुड़ सकते हैं, जहां पर दोस्तों आपको डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस, लाइव क्लासेस की रिकॉर्डिंग, इन केस यदि आपकी कोई क्लास छूट जाती है तो उसको रिवाइज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, साथ में दोस्तों जो भी हम डिस्कस करेंगे लाइव क्लास में उससे संबंधित दोस्तों आपको पीडीएफ, ई नोट्स, मटेरियल्स, साथ में दोस्तों बुक्स के पीडीएफ और आर्टिकल्स वगैरह जो है दोस्तों आपको वहां पे प्रोवाइड कराए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों वीकली आपके जो मॉक टेस्ट हैं वो भी आपको देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों आपके पेपर पैटर्न के हिसाब से होगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे दोस्तों, जिसमें कि से 2023 तक का सब कुछ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दोस्तों वो प्रोवाइड कराया जाएगा। इसके अलावा आपको आर्कियोलॉजी संबंधित जितने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं उनके सॉल्यूशंस, उनके पीडीएफ वो प्रोवाइड कराए जाएंगे। इंपॉर्टेंट क्विज सीरीज दोस्तों जो कि आपकी वीकली होती है उनको भी आपको मिलेगा और साथ में दोस्तों इंपॉर्टेंट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आर्कियोलॉजी के वो भी आपको इस बैच में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों पूरा का पूरा आपका एक संपूर्ण जो बैच है ये आपको मिलने वाला है। दोस्तों यदि आप भी हमारे इस बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं दोस्तों तो चैनल का जो दिया गया नंबर जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा उसको दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हैं चैनल पे कॉल या मैसेज करके। चलिए दोस्तों बिना कुछ समय गवाए हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। दोस्तों आपके सामने सबसे पहला जो क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे दोस्तों वो आपके सामने है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, the legend Basileus on the Indo Greek coins mean. मतलब कि दोस्तों जो इंडो ग्रीक मुद्राएं हैं उन पे अंकित जो ये शब्द है, जो लेख है बेसिलियस, इस लेख का पर्याय क्या है, इस लेख का मतलब क्या है। ऑप्शंस दोस्तों आपके सामने दिया हुआ है, द बेसिलियस मीन्स महान, महाराजा, राजा या फिर रक्षक। What is the right answer? केवल दो लोगों ने अभी तक आंसर दिया है आर्कियोलॉजी स्टडी और दूसरा दिया है खुशबू चौहान जी ने। आर्कियोलॉजी स्टडी भाई अपना नाम बता दीजिए आप, क्योंकि आपका जो आईडी है वो आपके नाम से नहीं है बल्कि दूसरी आईडी, अब जो नाम है वो अलग है, तो ये कंफ्यूजन में हो जाता है ना थोड़ा सा। चलिए तो सही आंसर क्या होगा, देखिए जो बैसिलियस शब्द है यह किसके लिए प्रयोग में लाया गया, यह महाराजा टर्म जो महाराजा है इसका मतलब क्या होता है, महाराजा के लिए जो यह शब्द है यह प्रयोग में लाया गया था, इसलिए इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वह क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तीन लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, संजना जी ने, नीतू जी ने और खुशबू जी ने इसका बिल्कुल सही आंसर किया है। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ से। अगला क्वेश्चन है कि the Makar Vahini Ganga is depicted on which coin type of Samudragupta. देखिए अभी मैंने जब बैच में आप लोगों को समुद्रगुप्त की स्वर्ण मुद्राओं के बारे में, गोल्ड कॉइन्स के बारे में पढ़ा रहे थे, at that time we discussed about the Makar Vahini Ganga that is depicted on the type of coins that is issued by Samudragupta. तो वहां पे हमने इसके बारे में चर्चा किया था। अब आपके सामने ऑप्शंस हैं आर्चर टाइप ऑफ कॉइन्स में, battle axe type of coins में, tiger slayer type of coins में या फिर लिरिस्ट टाइप ऑफ कॉइन्स में। किस प्रकार की मुद्राओं में इस प्रकार के जो प्रमाण है वह देखने को मिलते हैं। तो समुद्रगुप्त की मुद्रा पे वह कौन से सिक्के का प्रकार जिसमें मकर वाहिनी गंगा का जो अंकन है वह देखने को मिलता है? ऑप्शन धनुर्धारी प्रकार, परशुधारी प्रकार, सिंह निहंता प्रकार या फिर वीणा वादन प्रकार। सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। बताइए भाई, what is the right answer.
बताइए। चलिए, पढ़ाते समय मैंने आप लोगों को बताया था, बाद में ये जो मुद्रा है यह बदलकर सिंह निहंता प्रकार जो है वह व्याघ्र निहंता प्रकार जो है आपका व्याघ्र निहंता प्रकार सिंह निहंता प्रकार बदला गया, आपको पता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री क्या होगा? संजना ने बिल्कुल सही आंसर किया है, खुशबू जी ने बिल्कुल सही आंसर किया है, नीतू जी ने भी बिल्कुल सही आंसर किया है। बिल्कुल सही आंसर सिंह निहंता प्रकार की जो मुद्रा है जो कि बाद में व्याघ्र निहंता प्रकार कह लीजिए उसमें जो है परिवर्तित हो जाता है। तो यह जो मुद्रा है इसमें मकर वाहिनी गंगा जो है उसका अंकन देखने को मिलता है। अब देखिए इसमें आपका वीणा वादन प्रकार की मुद्रा कई बार आपसे अलग से पूछा भी जाता है कि जो वीणा वादन प्रकार की मुद्रा है यह किसके द्वारा जारी की गई, तो यह जारी किया गया आपके समुद्रगुप्त के द्वारा। अब समुद्रगुप्त का एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंस्क्रिप्शन है, कोई बता सकता है क्या कि उस इंस्क्रिप्शन का नाम क्या है? बताइए भाई, जो समुद्रगुप्त की एक बड़ी इंपॉर्टेंट मुद्रा इंस्क्रिप्शन है उसका नाम क्या है आपको बताना। चलिए अगला क्वेश्चन है कि copper tablets with the leaf called hunter with a bow and arrow are found from the site of, किस पुरास्थल से ताम्र पट्टिका सहित पत्ताधारी शिकारी जो बाण और धनुष के साथ पाया गया है यह कहां से मिला हुआ है, यह आपको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने है बरार से, ठीक है, सुरकोटदा से, बालू से या फिर मोहनजोदाड़ो से। What is the right answer? हाँ, समुद्रगुप्त का जो महत्वपूर्ण अभिलेख है वो है आपका प्रयाग प्रशस्ति, दैट इज रिटन बाय, किसके द्वारा लिखा गया? यह लिखा गया हरिसेन के द्वारा, और उसे उत्कीर्ण किसने किया, उसे उस पत्थर के ऊपर लिखा किसने, तो दैट इज बाय तिलक भट्ट, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन मेरा यहां पर यह है कि वह कॉपर टैबलेट जिसके ऊपर लीफ कैल्ड जो आपके हंटर है विथ बो एंड एरो, यह कहां से प्राप्त हुआ है? बरोर से प्राप्त हुआ है, सुरकोटदा से प्राप्त हुआ है, बालू से प्राप्त हुआ है या फिर मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुआ है? What is the right answer? बताइए भाई, कोशिश कीजिए सही उत्तर क्या होगा। एनी वन ऑफ यू, क्या सही उत्तर होगा? चलिए इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री, जो बालू आर्कियोलॉजिकल साइट है, जो बालू पुरास्थल है, वहां से इस प्रकार के जो प्रमाण है वह देखने को मिले हैं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए बाकी अन्य पुरास्थल इसमें सुरकोटदा है, मोहनजोदाड़ो बड़े इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है जिनका संबंध इंडस वैली सिविलाइजेशन से। ध्यान रखिए रखिए मैं इनको डिटेल में डिस्कस करता हूं। आप सभी जानते हैं कि मैं जब भी पेपर सॉल्व कराता हूं मैं बाकायदे पूरा समय लेकर कराता हूं, लेकिन आज आपके पास समय कम है, हमको पूरा पेपर सॉल्व करना है, हंड्रेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके सामने डिस्कस करने हैं, इसलिए मैं बिना किसी एक्स्ट्रा डिस्कशन के साथ इनको मैं केवल आपके साथ क्वेश्चन आंसर सेशन को ही क्वेश्चन के आंसर के साथ डिस्कस करूंगा। एक्स्ट्रा मैं डिस्कशन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि समय कम है, क्वेश्चंस आपके ज्यादा है। कभी समय रहा तो हम इन क्वेश्चंस को डिटेल में, जैसा कि मैं करता भी हूं कि आपको एक एक ऑप्शंस का आंसर जो है वो मैं बताता हूं, उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि which of the following archaeological sites gives the evidence of date and garlic, किस पुरास्थल से हमें खजूर एवं लहसुन के जो प्रमाण है वह देखने को मिला।
आंसर क्या है? संघाव से, हुलास से, कुणाल से या फिर बालू से। कहां से जो है हमें किसके प्रमाण, लहसुन और खजूर के जो प्रमाण है वह देखने को मिले, संघाव से कि हुलास से कि कुणाल से कि बालू से। What is the right answer? बताइए भाई सही उत्तर क्या होगा, कहां से इस प्रकार के जो प्रमाण है वह देखने को मिले हुए हैं। चलिए डी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नीतू जी ने बिल्कुल सही आंसर किया है, गायत्री जी ने इनको बिल्कुल सही आंसर किया है, खुशबू जी ने बिल्कुल सही आंसर किया है। जो बालू आर्कियोलॉजिकल साइट है, जो बालू पुरास्थल है, वहां से हमें खजूर एवं लहसुन के जो प्रमाण हैं वह देखने को मिले हुए हैं। जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं, आप सभी से निवेदन है कि प्लीज एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। देखिए कुणाल पुरास्थल किस लिए जाना जाता है बताइए भाई, जो कुणाल पुरास्थल है यह पुरास्थल किस लिए फेमस है, किस लिए प्रसिद्ध है, यह आपको बताना है, कोई बताए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि the terms of Sorath Harappan, Sorath Harappan, Anarta Harappan are used for which of the following Harappan regional area. मतलब कि सोराथ हड़प्पन और अनर्थ हड़प्पन शब्द जो है यह किस हड़प्पीय क्षेत्र के लिए प्रयोग किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम में आया हुआ है। तो so the term Sorath Harappan और the Anarta Harappan is used for either Haryana, Gujarat, Rajasthan और पंजाब। किन क्षेत्रों के लिए जो है ये जो टर्म है यह प्रयोग में लाए गए? हरियाणा के लिए, गुजरात के लिए, राजस्थान के लिए या फिर पंजाब के लिए। What is the right answer? बताइए भाई इसका सही आंसर क्या होगा। चलिए बताइए भाई इसका सही आंसर क्या होगा। The right answer is Gujarat. What is Gujarat? Gujarat के जो क्षेत्र हैं, गुजरात के जो हड़प्पीय क्षेत्र हैं उनके लिए सोराथ हड़प्पन या फिर आनर्त हड़प्पन जो शब्द है वह प्रयोग में लाया जाता है। What is the right answer? Answer number B, Gujarat के लिए। चलिए आगे चलते हैं। देखिए भाई आप सभी अपने प्रश्नों को काउंट करते हुए चलिएगा। मैं बार बार कह रहा हूं कि आप, मैं कुल हंड्रेड क्वेश्चंस आपसे डिस्कस करने वाला हूं आज में, तो आपको ये बताना है कि आपने हंड्रेड में से कितने प्रश्न सही किए। पेन एंड कॉपी ले लीजिए, थोड़ी सी थोड़ी सी बस मेहनत करनी है, आपको एक अच्छा कॉन्फिडेंस मिलेगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि name the site situated in the Khandwa island of the Rann of Kutch. जो रन ऑफ कच्छ में जो खांडवा पुरास्थल है वहां पे कौन सा जो पुरास्थल है वो स्थित है। अगला ऑप्शन है आपके जूनीकरण, ठीक है, धौलावीरा, कुंतासी या फिर Surkotada. What is the right answer? निम्नलिखित में से कौन सा पुरास्थल खावड़ा टापू पर स्थित है ये आपको बताना है। बताइए भाई इसका सही आंसर क्या होगा। काफी इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है जो जूनीकरण, धौलावीरा या फिर कुंतासी या फिर सुरकोटदा की बात कर रहे हैं, इसका आपको सही आंसर बताना है। बताइए what is the right answer.
चलिए, what is the right answer? The right answer is Junikaran. जो जूनीकरण आर्कियोलॉजिकल साइट है यह आपका जो खांडवा आइसलैंड है, जो खांडवा टापू है वहां पर स्थित है। और ये खांडवा आपका जो आइसलैंड है ये कहां पर है? ये आपका है आपके रन ऑफ कच्छ में। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा ये बताइए, जब हम बात धौलावीरा की कर रहे हैं तो मुझे जरा एक बात बताइए कि जो धौलावीरा पुरास्थल है यह किस नदी से जुड़ा हुआ है? The archaeological site of Dholavira that is associated with Indus Valley civilization, the river which the associated with Dholavira is what is their name? उनके नाम क्या क्या हैं बताइए भाई, कोई बता सकता है कि धौलावीरा से संबंधित जो नाम है, जो नदियों के नाम है वो आपको बताने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि the distinctive Chalcolithic culture of Maharashtra is known as. Maharashtra की जो विशिष्ट ताम्रपाषाणिक संस्कृति है उसको हम किस नाम से जानते हैं? देखिए भाई नीतू जी, भोगवा जो है यह धौलावीरा से नहीं बल्कि लोथल से संबंधित है। एक बात हमेशा ध्यान में रखिए, जितने भी आर्कियोलॉजिकल साइट हैं वह किन नदियों से संबंधित है, प्लीज उनको पढ़ के जाइए। जैसे हड़प्पा है, रावी है, ठीक है, मोहनजोदाड़ो है, सिंधु है, धौलावीरा है आपका, मनहर और मनसर है, लोथल आपका भोगवा नदी के तट पे है। तो ऐसे ही नदियों के नाम पढ़ के जाइए। मेरा अगला क्वेश्चन ये है कि the distinctive Chalcolithic culture of Maharashtra, Maharashtra की जो अपनी विशिष्ट ताम्रपाषाणिक संस्कृति है उसको किस नाम से जानते हैं? Answer is Malwa culture, Ahar culture, Kayatha culture और जोरवे कल्चर। चलिए क्या होगा? जोरवे। मुझे आंसर जो है कि आप सभी जोरवे दे रहे हैं, जोरवे होगा, ठीक है। अब मुझे भी देख लेने दीजिए भैया, ठीक है, हाँ जोरवे जो है बिल्कुल सही आंसर। जो जोरवे संस्कृति है, महाराष्ट्र की संस्कृति जो है विशेष ताम्रपाषाणिक संस्कृति, वो आपकी जोरवे। अच्छा, आप में से कोई बता सकता है क्या कि जो चालकोलिथिक कल्चर हैं इनके नाम क्या क्या है, कौन कौन से चालकोलिथिक कल्चर हैं, कितने कालों में कितनी संस्कृतियों में उन्हें विभाजित किया गया है? एनी वन ऑफ यू, किसी को जानकारी है क्या? बताइए भाई। जो चालकोलिथिक कल्चर है उनको किन किन कालों में विभाजित किया गया है? आहार हो गया, मालवा हो गया, जोरवे हो गया और आपका कायथा हो गया, ठीक है। यह आपके ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों के नाम हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है? The period fifth at Daimabad is associated with. Daimabad का जो पुरास्थल है उसका जो पंचम चरण है, पांचवां चरण है, यह किससे संबंधित है? ऑप्शंस क्या क्या है? बनास कल्चर से संबंधित है, आहार कल्चर से संबंधित है, मालवा कल्चर से संबंधित है या फिर जोरवे कल्चर से संबंधित है। What is the right answer? बताएं भाई, इसका सही उत्तर क्या होगा यह आपको बताना है। बताइए भैया, what is the right answer?
चलिए, जोरवे कल्चर से संबंधित है। दायमाबाद का जो पांचवां चरण है यह किससे संबंधित है? जो जोरवे संस्कृति है, जोरवे संस्कृति से इनका संबंध है। मैंने आप लोगों को जब ताम्रपाषाणिक संस्कृति पढ़ाया था तो वहां पे कायथा, मालवा, आहार, जोरवे, इन चारों संस्कृतियों के बारे में जो जानकारी है वो आपको दी गई थी। जोरवे संस्कृति वही है जो कि महाराष्ट्र की विशिष्ट ताम्रपाषाणिक संस्कृति के रूप में जानी जाती है। अब जब बात दायमाबाद की आएगी तो ध्यान रखिएगा दायमाबाद पुरास्थल है कहाँ पे, तो that is located in Maharashtra Ahmednagar district. कहाँ पे है? महाराष्ट्र का जो अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट है वहां पे यह पुरास्थल स्थित है। और यही पुरास्थल जो है आपकी गोदावरी के प्रवरा नदी के तट पर स्थित यह जो पुरास्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का, इंडस वैली सिविलाइजेशन का साउदर्न मोस्ट पॉइंट माना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणतम पुरास्थल के रूप में यह जाना जाता है। चलिए अगला पुरास्थल, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है कि who has stated that the Harappans religion had a semantic component, मतलब कि हड़प्पीय धर्म में सेमेस्टिक घटक है, यह कथन किसका है? ऑप्शंस हैं आपके उपिंदर सिंह का है, विभा त्रिपाठी का है, विदुला जायसवाल का है, या फिर सेहरिन रत्नागर का है। बताइए what is the right answer, किसका है भैया ये आपको बताना है, बताइए। चलिए what is the right answer? The right answer is option number 4, Sirin Ratnakar का है। किसका है? सिरीन रत्नागर का, जिन्होंने ये कहा कि हड़प्पा के जो धर्म है, जो हड़प्पन रिलीजन है, उसमें हमें सेमिनिस्टिक एलिमेंट्स जो हैं, सेमिनिस्टिक जो कंपोनेंट्स हैं, उनके जो प्रमाण है वो हमें दिखाई देते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि who is credited with the initiation of rock art architecture in South India. दक्षिण भारत में जो शैलकृत वास्तु निर्माण है उसका श्रेय किसे दिया जाता है? आंसर इज सिंह विष्णु, ठीक है, Mahendra Varman first, Narasimha Varman first, Parameshwar Varman first. What is the right answer? इसका सही उत्तर क्या होगा यह आपको बताना है कि किसके द्वारा जो है दक्षिण भारत में जो रॉक कट आर्किटेक्चर है उसकी शुरुआत करने का श्रेय जो है उसे दिया जाता है। चलिए what is the right answer? इसका सही उत्तर क्या होगा? महेंद्र वर्मन फर्स्ट को। जो महेंद्र वर्मन फर्स्ट है, महेंद्र वर्मन प्रथम है, उनको जो है क्या किया जाता है, रॉक कट आर्किटेक्चर के शुरुआत का जो आपका श्रेय है वह दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नरसिंह वर्मन को दिया जाता है, मेरे हिसाब से जो मुझे ध्यान में आ रहा है यह महेंद्र वर्मन होगा। ठीक है, मेरे हिसाब से जो है यह महेंद्र वर्मन होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका, हाँ बड़ा इंपॉर्टेंट है, the Arthashastra refers to the term कूट रूप कारक, कूट रूप कारक विच मीन, तो जो अर्थशास्त्र में जो शब्द दिया गया है कूट रूप कारक, यह किसके लिए प्रयोग किया गया है? ऑप्शन है आपका counterfeiters of coin, in charge of the mint, maker of the coins, issuing authority, जालसाजों को, टकसाल प्रमुखों को, मुद्रा निर्माता को या फिर जारीकर्ता को। किसके लिए जो है कूट रूप कारक कहा गया? मैंने पढ़ाते समय ये बताया भी था, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बेसिक सा। ये जब आप मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ेंगे तो उस दौरान इसको आप लोगों को जरूर पढ़ाया गया था, मैंने इसको क्लास में भी डिस्कस किया गया था। What is the right answer? चलिए, आपको पता है कि जो जालसाज होते थे जिनके द्वारा ये काउंटरफीट्स बनाते थे कॉइन्स के, अभी आपने एक मूवी देखी होगी, आ, नहीं वेब सीरीज देखा होगा, यदि आप लोग वेब सीरीज वगैरह देखते होंगे मूवी वगैरह, तो आप लोगों ने फर्जी वेब सीरीज देखी है। देखी है क्या आप लोगों ने फर्जी वेब सीरीज? मैं जानता हूं भैया कि आप लोग रील्स, वेब सीरीज, मूवीज बहुत लोग देखते हैं, तो ये अच्छी वेब सीरीज अच्छी भी है, इसमें बात नहीं है, देखने लायक है, तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो उसमें जो है कि काउंटरफीट्स मतलब कि नकली जो आपकी मुद्राओं का निर्माण है उसको काउंटरफीट्स कहते हैं, जालसाज कहते हैं, उन्हीं को अर्थशास्त्र में कूट रूप कारक कहा गया है, इसको याद रखिएगा। चलिए अगला है, the year of issue in numerals was the first introduced on the observe of the coins of, मतलब कि प्रथमतः मुद्राओं के जो पुरोभाग है, ठीक है, उन पर जारी करने के वर्षों का अंकों में उल्लेख जो है यह किसके द्वारा किया गया। ये मैंने जब कॉइन्स पढ़ाया था तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से बताया था कि मुद्राओं के ऊपर उनका जो ऑब्जर्व आवर्स साइट है वहां पे उनके जारी किए जाने वर्षों का उल्लेख किसके द्वारा शुरू किया गया। ऑप्शन सातवाहनों के द्वारा, चोलों के द्वारा, शक के द्वारा या फिर पांड्य के द्वारा। What is the right answer? बताए भैया क्या सही होगा। मैंने पढ़ाते समय आप लोगों को इसको डिस्कस किया था। एनी वन ऑफ यू, किसी की सही जानकारी है? चलिए जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बताइए भाई, निवेदन है आप सभी से, प्लीज एक बार वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हम आपके लिए लगातार जो है मेहनत करते आ रहे हैं। What is the right answer? शक। शकों के द्वारा जो मुद्राएं जारी की गई उनमें उनके द्वारा जारी किए जाने वाले जो वर्ष हैं उनका अंकन हमें देखने को मिलता है।
अगला question, Which scholar has accepted the theory of Bactrian effect with the respect of origin of Indian coins? भारतीय मुद्राओं के जो बैक्टीरियन उत्पत्ति का सिद्धांत है, बैक्टीरियन, उसका प्रतिपादन, उस थ्योरी को किसने प्रोपाउंड किया था? The answer is James Prinsep, V A Smith, D R Bhandarkar और जॉन एलन। किसके द्वारा जो है यह बैक्ट्रियन उत्पत्ति का जो सिद्धांत है जो कि मुद्राओं के जारी करने को लेकर स्थापित किया गया, यह किसके द्वारा दिया गया, यह आपको बताना है। What is the right answer? बताएं भैया सही उत्तर क्या होगा। बहुत बेसिक सा है, आप सभी जानते हैं। चलिए निशा जी ने आंसर किया है ऑप्शन नंबर एक, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, James Prinsep. James Prinsep is also known as the father of Indian numismatics. James Prinsep जो है उन्हें हम भारत में भारतीय मुद्रा शास्त्र के जनक के रूप में जानते हैं। He also a scholar, a person who deciphered the script of Brahmi. इन्हीं के द्वारा जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट है, जो ब्राह्मी लिपि है, उसको पढ़ा जा सका, उसका ऊर्ध्वासन किया जा सका। और इन्होंने ही ये कहा कि जो भारतीय मुद्राएं हैं यह बैक्ट्रियन उत्पत्ति इनकी हुई है, जो ओरिजिन ऑफ या, या जो बैक्ट्रियन इफेक्ट है इंडियन कॉइन्स का, यह इन्हीं के द्वारा दिया गया। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि the system of issuing biscriptal coins was introduced in India by. देखिए क्वेश्चन अभी मैंने जब शुरू किया था इंडियन न्यूमिस्मेटिक्स तो वहां पे आप लोगों को मैंने बताया था कि भारत में द्विभाषीय मुद्राओं को जारी करने का जो पद्धति है यह किसके द्वारा शुरू किया गया। क्वेश्चन है, आंसर है आपका इंडो बैक्टीरियंस, इंडो ग्रीक्स, इंडो सीथियंस या फिर Indo Parthians. What is the right answer? बताइए भाई सही उत्तर क्या होगा, यह आपको मेरे भाई बताना है। बेसिक सा क्वेश्चन है, मैंने कई बार आप लोगों को इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था। The right answer is option number two, Indo Greek. Indo Greek rulers, Indo Greek dynasties are the first by whom he issued for the first time biscriptal coin. उन्होंने दो भाषाओं में जो दो लिपियों का जो प्रयोग है उन्होंने अपनी मुद्राओं के ऊपर किया था। चलिए ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए मेरे पास समय होता ना तो मैं एक एक कॉइन्स के बारे में, एक एक रूलर्स के बारे में आपके साथ डिस्कस करता, लेकिन माफी चाहूंगा आप सभी से, तहे दिल से माफी चाहूंगा कि हमारे पास समय की कमी है। आप लोगों का कल एग्जाम है दिसंबर का, तो माफी चाहूंगा कि मैं आप लोगों के लिए समय नहीं दे पा रहा हूं उनको एक्सप्लेन करने का। हाँ ये है कि आपके साथ क्वेश्चंस के डिस्कशन हो जाए, कौन से आंसर, क्वेश्चन का कौन सा आंसर सही होगा। हालांकि ऐसे पेपर सॉल्व किया नहीं जाता है, ना ही मैं इसके पक्षधर हूं कभी भी। मैंने बार बार कहा है कि पेपर जब भी सॉल्व किया जाना चाहिए तो फुल डिटेल एनालिसिस उसकी की जानी चाहिए, हर एक क्वेश्चन के आंसर को भी एनालाइज करना चाहिए। लेकिन समय कम है, हम कुछ कर नहीं सकते। आप लोगों की मांग है भाई, आप लोगों का स्नेह है, आप लोगों का सपोर्ट है, जिसकी वजह से आप सभी की चीज़ों को हमें फुलफिल करना होता है। तो आप लोग कई दिनों से, इवन आज की क्लास में, आज के मैराथन क्लास में भी ये मांग उठी कि 2023 का जो आपका पेपर है 2023 में जो हुआ है फरवरी में, उसको सॉल्व करा दीजिए। इसीलिए मैंने इसको जो है आप लोगों के साथ उसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The Gadhaiya coins of western India were regional imitations of prototypes of. पश्चिमी भारत के जो गदहिया सिक्के हैं यह किस स्थानीय आद्य प्रकार का अनुकरण है? ऑप्शंस आपका ससेनियन कॉइन्स का है, बैक्ट्रियन कॉइन्स का है, पर्शियन कॉइन्स का है या फिर पार्थियन कॉइन्स का है। What is the right answer? बहुत इंपॉर्टेंट है, गदहिया कॉइन्स काफी इंपॉर्टेंट है, वेस्टर्न इंडिया में इनके जो प्रमाण है वो हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन यह किसके प्रोटोटाइप्स हैं, किनको अनुकरण करते हुए इनको बनाया गया? ससेनियन को, बैक्ट्रियन को, पर्शियन को या फिर पार्थियन को? What is the right answer? बताइए भाई इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ससेनियन को। जो ससेनियन कॉइन्स है इनको ये क्या करते हुए, इनके प्रोटोटाइप को करते हुए जो ये सिक्के हैं वह जारी किए गए। The answer is option number A. चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है कि ये बताइए, the Paltiveri Palem hoard consisting the coins of Western Kshatrapa dynasty was discovered from. Question ये कि पश्चिम क्षत्रप राजवंश से संबंधित जो पेल्टवेरु पालिम निधि है इसकी खोज कहां से की गई थी? आंसर आपके सामने है गुंटूर से, मद्रास से, हैदराबाद से या फिर मदुरई से। देखिए यहां पे क्वेश्चन और भी हो गया अपने आप में। अब यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में दूसरी प्रकार से पूछा जा सकता है कि पेट्लुवरी पालेम जो निधि है, जो होर्ड है, इसके प्रमाण किस राजवंश से संबंधित है, इसका संबंध किस डायनेस्टी से है? तो ध्यान रखिएगा इसका संबंध वेस्टर्न क्षत्रप जो डायनेस्टी है, जो पश्चिमी क्षत्रप डायनेस्टी है उससे। लेकिन क्वेश्चन यहां पर क्या है कि इस यह खोज कहां से की गई थी, ये जो होर्ड है जिनका संबंध वेस्टर्न क्षत्रपास से है, इनका संबंध किस जगह से ये प्राप्त किए गए थे, यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जिसका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है, ये कहां से प्राप्त हुए थे? गुंटूर से। कहां से? गुंटूर से जो है कि इनको प्राप्त किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The site of Elephanta was named by. जो एलिफेंटा स्थल है उसका नामकरण किसके द्वारा किया गया? ब्रिटिशों के द्वारा, पोर्टुगीज के द्वारा, फ्रेंच के द्वारा या फिर डच के द्वारा। किन के द्वारा किया गया? ब्रिटिश लोगों के द्वारा, पुर्तगीज लोगों के द्वारा, पुर्तगाली लोगों के द्वारा या फिर फ्रांसीसी लोगों के द्वारा या फिर डच लोगों के द्वारा। किसके द्वारा जो है इनका नामकरण हमें देखने को मिलता है, जो कि नाम आप एलिफेंटा देखते हैं। The right answer is Portuguese. जो पोर्तुगीज हैं, जो पुर्तगाली हैं, उनके द्वारा एलिफेंटा जो नाम है वह देखने को मिलता है। जी हाँ, आदित्य जी ने, शालिनी जी ने, नीतू जी ने, दीपाली जी ने और खुशबू जी ने बिल्कुल सही आंसर किया है। चलिए विनीता जी ने भी बिल्कुल सही आंसर किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। संजना जी का भी बिल्कुल सही आंसर भाई।
अगला क्वेश्चन है कि the earliest epigraphic reference to Samaveda is from, मतलब कि सामवेद का अर्लीस्ट एपिग्राफिक एविडेंस, अभिलेखीय प्रमाण जो है, जो उल्लेख है, यह कहां से प्राप्त होता है? तो ये आपका है डमरो, ठीक है, शेरपुर, मल्हार या फिर तारी घाट, कहां से प्राप्त होता है? तो सामवेद का प्रारंभिक अभिलेखीय संदर्भ कहां से प्राप्त हुआ है? डमरू से, सिरपुर से, मल्हार से या फिर तारी घाट से। What is the right answer? Samaveda का प्रारंभिक अभिलेखीय क्वेश्चन पूछा जा रहा है, बताइए भाई इसका सही आंसर क्या होगा, बताइए। चलिए, what is the right answer? Tarighat. Tarighat से जो है ये फर्स्ट या फिर अर्लीस्ट एपिग्राफिकल एविडेंस है, रेफरेंस है, जहां पे सामवेद का जो मेंशन है, उल्लेख जो है कि वहां से प्राप्त होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The earliest arched decoration can be seen on the doorway of, प्रारंभिक अलंकृत मेहराब द्वार कहां पर देखा जा सकता है? बहुत बेसिक क्वेश्चन, यदि आपने आर्ट आर्किटेक्चर पढ़ा होगा तो वहां पर मैंने आप लोगों को जब मौर्यन आर्ट आर्किटेक्चर पढ़ा रहा था तो वहां पर इसको मैंने बताया था। तो ऑप्शंस आपके सामने है, लोमस ऋषि केव, सुदामा केव, सीतामढ़ी केव या फिर गोपिका केव। कहां से अर्लीस्ट आर्च्ड डेकोरेशन, अलंकृत मेहराब के जो प्रमाण हैं यह कहां से प्राप्त हुए हैं? बेसिक क्वेश्चन है, आप आराम आराम से जो है इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। The answer is option number A, Lomas Rishi cave. अब जरा मुझे ये बताइए कि लोमस ऋषि केव जो है, जो लेमस ऋषि गुफा है, इसका निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? चलिए अगला क्वेश्चन कि which of the following sites is not located in Punjab? कौन सा पुरास्थल है जो कि पंजाब में स्थित नहीं है? रोपड़, सेमथा, ठीक है, संघोल या फिर सुघ। कौन सा यह पुरास्थल वहां पे स्थित नहीं है? ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन दिया गया, रोपड़ है, सेमथा है कि संघोल है कि सुघ है। What is the right answer? इसका सही उत्तर क्या होगा ये आपको बताना है। सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, जो सेमथा है यह पंजाब में स्थित पुरास्थल के रूप में नहीं है, बाकी जो है आपके पंजाब। अगला, ancient Kapilvastu is identified with, जो प्राचीन कपिलवस्तु है इनकी पहचान किसके रूप में की जाती है? ऑप्शन पिपरहवा के रूप में, गनवारिया के रूप में, आलमगीरपुर के रूप में या फिर अहिछत्र के रूप में। तो प्राचीन पुरास्थल जो पिपरहवा है उसके रूप में, कि गनवरिया के रूप में, कि आलमगीरपुर के रूप में, कि अहिछत्र के रूप में, किसकी पहचान के रूप में की जाती है? बताइए, what is the right answer? A, Piprahwa के रूप में, ठीक है। और कोई बताए what is the right answer? Piprahwa, very good, बहुत बढ़िया। जो पिपरहवा है पहले कपिल वस्तु के रूप में जाना जाता था, बहुत बढ़िया, ठीक है, पिपरहवा कपिल वस्तु के रूप में यह जाना जाता था, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि which of the following journal is not published by Archaeological Survey of India. कौन सा जर्नल है जिसे कि एएसआई ने पब्लिश नहीं किया था? अब ऑप्शंस क्या हैं? Indian archaeology review, ancient India, Corpus Inscriptionum Indicarum, ancient Asia. What is the right answer? सही उत्तर क्या होगा यह आपको बताना है। बताइए भाई, सही उत्तर क्या होगा यह आप बताएंगे। बताओ भैया, what is the right answer? Ancient Asia, very good. Ancient Asia जो है यह एएसआई के द्वारा, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जो है यह पब्लिश नहीं किया गया। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया। The term pre history was coined by, जो प्री हिस्ट्री शब्द है, जो प्रागैतिहासिक काल शब्द है, इसका प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? CJ Thomson, Daniel Wilson, John Lubbock या फिर आरबी फूट, जिसे हम रॉबर्ट ब्रूस फूट के रूप में जानते हैं। Robert Bruce Foote is also known as the father of Indian pre history. लेकिन क्वेश्चन ये है कि प्री हिस्ट्री जो टर्म है यह किसके द्वारा दिया गया, इसका सही आंसर क्या होगा बताइए, कोई बता सकता है? मैंने पढ़ाते समय आप लोगों को बताया था, सी जॉन लुबॉक ने कब प्री हिस्ट्री टर्म दिया? उन्होंने जो शब्द दिया था उन्होंने नियोलिथिक और पैलियोलिथिक टर्म दिया था। अरे भाई, मैंने पढ़ाते समय आप लोगों को डैनियल विल्सन बताया था, क्यों गलती कर रहे हैं? डैनियल विल्सन, जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी, रानी जी ने बिल्कुल सही आंसर किया है। जो जॉन लुबॉक की कंफ्यूजन है प्लीज उसको क्लियर कर लीजिए। जॉन लुबॉक ने the term palaeolithic and neolithic वह क्वाइंड किया गया है, उनके द्वारा दिया गया है। डैनियल विल्सन के द्वारा प्री हिस्ट्री जो शब्द है वो दिया गया। चलिए अगला question, who has argued that the patronage personage on the famous Pashupati seal is not male but female? किसके द्वारा यह कहा गया कि जो प्रसिद्ध पशुपति की मुहर है उस पर वह पुरुष की नहीं बल्कि स्त्री की है? यह किसने कहा? ऑप्शंस हैं बीबी लाल ने, एस आर राव ने, एस एम आत्रे ने या फिर एम एस वत्स ने। What is the right answer? सही उत्तर क्या होगा यह आपको बताना है। चलिए, किसने कहा है नहीं पता। S M Atre, S M Atre का यह कहना था कि पशुपति की जो मुहर है एक्चुअली उस पे जो अंकित पुरुष है, जो अंकन है, वह पुरुष का नहीं बल्कि किसका है भैया? महिला का है। बहुत ही तगड़े भैया महत्वपूर्ण राइटर हैं, आर्कियोलॉजिस्ट कह लीजिए। अगला question, the evidence of carnelian heating kilns has been found from the site of. Carnelian भट्टी का साक्ष्य किस पुरास्थल से प्राप्त हुआ है ये आपको बताना है। धौलावीरा से, गनेरीवाला से, लोथल से या फिर रोजदी से। बताइए भाई कहां से कार्नेलियन हीटिंग क्लिन के जो प्रमाण हैं, ठीक है, यह कहां से, कार्नेलियन भट्टी के जो साक्ष्य यह कहां से मिला हुआ है? धौलावीरा, गनवेरी वाला, लोथल या फिर रोजदी। कहां से मिला भैया? लोथल से मिला है। कहां से मिला है? कार्नेलियन की भट्टी लोथल से मिला है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who was the first women director general of archaeological survey of India? मैंने आप लोगों को बताया था कि एएसआई का आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का प्रथम महिला महानिदेशक कौन था? देबला मित्रा, अंशु व्यास, उषा शर्मा या फिर अर्चना मोइके। बताइए भाई सही उत्तर क्या होगा? बड़े बेसिक से क्वेश्चन है ये सभी, जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं भैया वीडियो कम से कम लाइक कर दिया करो यार, आप सभी के लिए इतनी मेहनत की जा रही है, आप लोगों के लिए पढ़ाया जा रहा है, आप लोगों के लिए डिस्कस किया जा रहा है, तो एटलीस्ट वीडियो को एक लाइक तो दे ही सकते हो ना। चलिए तो हम बात किसकी कर रहे हैं, तो पहला कौन है भैया, तो वह है आपकी देबला मित्रा है ना, देबला मित्रा ही है ना कि ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ देबला मित्रा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है कि who propose the theory of the Saraswati drying up for the decline of Harappan civilization. वह कौन विद्वान है जिसने हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारणों से सरस्वती नदी के सूखने का मत प्रतिपादन किया? मतलब कि सरस्वती नदी के सूख जाने की वजह से हड़प्पा सभ्यता जो है यह नष्ट हो गई, यह सिद्धांत किसने दिया था? अब आप लोगों को मैं फिर से बता दूं कि जिन्होंने इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ा है वो ओरिजिन और जो एंड की जो थ्योरी है, डिस्ट्रॉय की जो थ्योरी है, उसको पढ़ के जाइए। हर बार एक क्वेश्चन पूछा है, खासकर इनके विनाश विनाश को लेके जो थ्योरी है। कोई कहता है बाढ़ की वजह से, कोई कहता है अकाल की वजह से, कोई कहता है आर्य आक्रमण की वजह से, कोई कहता है आग के लग जाने की वजह से, कोई महामारी को लेके कहता है, कोई भूकंप के वोल्केनिक घटनाओं के लिए कहता है। उसी में से एक सिद्धांत है कि सरस्वती नदी के सूख जाने को लेके किसने ये थ्योरी जो है वो दिया था, क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा आर एल राइक्स। जी हाँ, आर एल राइक्स जो हैं उनके द्वारा यह सिद्धांत जो है दिया गया था। अगला question, the evidence of fisherman with a net painted on a pots is found from the site of. कौन सा ऐसा पुरास्थल है जहां पर एक फिशरमैन का उसके नेट के साथ, मछली के पकड़े जाने वाले जो नेट है उसके साथ जो है एक पॉट के ऊपर, एक बर्तन के ऊपर उसका अंकन देखने को मिलता है। ऑप्शंस मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, कालीबंगा या फिर राखीगढ़ी। इसका सही उत्तर क्या होगा यह आपको बताना है। बताइए भाई, What is the right answer? The right answer is option number B, Harappa से। कहां से प्रमाण मिला है? हड़प्पा जो पुरास्थल है वहां से इस प्रकार का जो प्रमाण है वह देखने को मिला है। ठीक है, कहां से भैया? हड़प्पा से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या, कोई परेशानी अभी तक? तो किस पुरास्थल से बर्तनों पर मछुआरे को जाल लिए हुए चित्रांकित उसका क्या किया गया है? अंकन किया गया है। तो ये हड़प्पा से किया गया। अगला question, which of the following Mesolithic site was not excavated by V N Mishra? कौन सा पुरास्थल है जिसे कि वी एन मिश्रा ने एक्सकेवेट नहीं किया है? ऑप्शन तिलवाड़ा, भीमबेटका, आदमगढ़ या फिर बागोर। बताए भैया कौन सा सही उत्तर होगा? तिलवाड़ा को नहीं किया है कि किसको नहीं किया है? आदमगढ़ को नहीं किया है कि बागोर को नहीं किया है? किसको नहीं किया है उन्होंने? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। तिलवाड़ा, भीमबेटका, भैया भीमबेटका में तो किया है। भीमबेटका में वी एस वाकड़कर के अलावा इन्होंने वी एन मिश्रा का बहुत बढ़िया काम है। ऐसे कैसे कह सकते हैं कि वी एन मिश्रा ने वहां पे काम नहीं किया? गलत जवाब। आदमगढ़ में किसने काम किया है? आरवी जोशी ने किया है ना। आदमगढ़ में काम किसने किया है? आरवी जोशी ने किया है। ठीक है, चलिए वेरी गुड, खुशबू जी ने बिल्कुल सही आंसर किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, the open air primary occupation Acheulean site of Pesra is situated in. जो पैसरा आर्कियोलॉजिकल साइट है, जो कि open air primary occupation Acheulean site है, यह कहां पर स्थित है? महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में, कर्नाटक में या फिर बिहार में? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है ये, बताइए सही उत्तर क्या होगा? तो भैया पैसरा कहां पर पड़ता है? बिहार में पड़ता है। कहां पर पड़ता है? बिहार में। ठीक है, तो खुला हुआ आवासीय प्रारंभिक एस्यूलियन पुरास्थल पैसरा कहां पर है? बिहार में। अगला question, the Acheulean site of Isampur is situated, जो ईसामपुर एसुलियन पुरास्थल ये कहां पर स्थित है? आंसर है नर्मदा वैली में, गंगेटिक वैली में, बनास वैली में या फिर हुनसगी वैली में। कहां पर स्थित है ईसामपुर? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए भाई सही उत्तर क्या होगा? बताइए। यह आपके कहां पर है? ईशामपुर हुनसगी वैली। कहां पे है? हुनसगी वैली, जो हुनसगी घाटी है वहां पर यह पुरास्थल स्थित है। अगला question, name of the director general under whom the responsibility of conservation was taken away from the state and given to the director general of ASI. वह कौन से आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के एएसआई के महानिदेशक थे जिनके काल में जो कंजर्वेशन का उत्तरदायित्व था, जो संरक्षण का उत्तरदायित्व था, वो स्टेट से लेके किसे दे दिया गया? डायरेक्टर जनरल ऑफ एएसआई को दे दिया गया। ठीक है, Option Alexander Cunningham, Mortimer Wheeler, John Marshall या फिर K N Dikshit. What is the right answer? बताएं भाई सही उत्तर क्या होगा? जॉन मार्शल के समय में। किसके समय में? जॉन मार्शल के समय में। ठीक है, जॉन मार्शल के समय में जो है यह किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ से। अगला क्वेश्चन है the stone age site of Anangpur is situated in. जो स्टोन एज का साइट है, पाषाणिक पुरास्थल है अनंगपुर, यह कहां पर स्थित है यह आपको बताना है। ऑप्शंस हरियाणा में है, उत्तर प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में है या फिर गुजरात में है। बताइए सही उत्तर क्या होगा, कहां पर स्थित है अनंगपुर पुरास्थल, कहां पर है भैया बताओ? बहुत सिंपल सा है, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश या फिर हरियाणा। The answer is Haryana में। कहां पर है ये पुरास्थल? हरियाणा में है। ठीक है, अगला question, the treasure trove act 1870 was brought by. जो ट्रीजर ट्रोव एक्ट है यह किसके द्वारा लाया गया? ड्यूक ऑफ एग्रिल, ठीक है, sir Stafford Norris, Lord Lawrence, Lord Lytton. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपसे डिस्कस किया गया था। बताइए भैया सही आंसर क्या है? बहुत simple question. Treasure trove act जिसे पुरानिधि निखात अधिनियम कहते हैं, यह किसके शासन काल में आया था? लॉर्ड लिटन के। किसके भैया? लॉर्ड लिटन के शासन काल में आया था। किसके शासन काल में आया था? लॉर्ड लिटन जो हैं उनके शासन काल में जो है यह आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है कि which of the following site is identified as the birth place of Varahamihira. वह कौन सा पुरास्थल है जो कि वराहमिहिर के जन्मस्थली के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन दंगवाड़ा, नागा, ना, नगदा, उज्जैन या फिर कायथा। किसके नाम से जाना जाता है वराहमिहिर का पुरास्थल? तो इसका सही आंसर क्या होगा? जो कायथा पुरास्थल है, Kayatha is a Chalcolithic site and the name Kayatha is also termed as a Kayatha, Kayatha Chalcolithic culture. Kayatha नाम से हमें एक ताम्रपाषाणिक संस्कृति भी मिलती है और यह एक पुरास्थल भी है और ये वास्तव में जो वराहमिहिर है उनके जन्मस्थली के रूप में भी जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि which of the following is the first Mesolithic site in India excavated from which animal and human skeletal remains were systematically recovered and studied by the expert. निम्न में से किस प्रथम भारतीय मध्यपाषाणिक पुरास्थल से उत्खनन से मानव एवं पशुओं के अस्थि अवशेष व्यवस्थित क्रम में प्राप्त हुए और जिनका अध्ययन जो है यह विद्वानों के द्वारा किया गया? ऑप्शन है आपके लंघनाज, अतिरम पक्कम, नेवासा या फिर सराय नाहर राय।
बताइए सही उत्तर क्या होगा, कहां से इस प्रकार के जो प्रमाण हैं वो हमें देखने को मिले हुए हैं, बताइए। नमस्कार इमिल जी, आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। चलिए, तो हमने ये कहा कि जो मेसोलिथिक साइट है वो भी for the first time where we found the human skeletal as well as the animal skeletal in systematic way. The studies of that expert is Langhnaj. तो लंघनाज आर्कियोलॉजिकल साइट जो है ये एक ऐसा मेसोलिथिक साइट है जो कि वहां पे हमें किसके प्रमाण, ह्यूमन स्केलेटन के प्रमाण और यानी एनिमल स्केलेटन के जो प्रमाण है एक सिस्टमेटिक वे में प्राप्त हुए और जिसकी अध्ययन जो है वो वहां पर किया गया था। Option number A is right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ कि which is the earliest language used in Ashokan. Very very important question कि अशोक के अभिलेख में युक्त जो प्रारंभिक भाषा है वह कौन सी थी। ध्यान रहे the term language is used not the script. If the question is the initial the earliest script used, the different question, but the question is which is the earliest language that is used in Ashokan is the answer is Prakrit, Pali, Sanskrit or Aramaic. What is the right answer? The very very simple question. The answer is option number A. The Prakrit language is used for the earliest language in Ashokan. तो अशोक के जो अभिलेख हैं उनमें जो प्रारंभिक भाषा है वह कौन सी प्रयोग की गई थी, वह आपकी प्राकृत भाषा जो है उसका प्रयोग हमें देखने को मिलता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि which Gupta inscription adores the deity sun in the name of Bhaskara. Question क्या है कि किस गुप्त अभिलेख में सूर्य देवता को भास्कर नाम से क्या किया गया, मेंशन किया गया। ऑप्शंस आपके सामने है Mandsaur inscription, Indore copper plate inscription, Allahabad pillar inscription और एरन इंस्क्रिप्शन। बताइए भाई सही उत्तर क्या होगा, यह आपको बताना है। कहां से सन को जो भगवान सूर्य हैं उनको जो है किसके प्रमाण मिलते हैं, भास्कर के रूप में जो है उनका वर्णन देखने को मिला हुआ है। The answer is Indore copper plate inscription. जो इंदौर का कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन है उसमें इस प्रकार के जो प्रमाण है वह देखने को मिले हुए। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन, बहुत सिंपल, ये तो बेसिक क्वेश्चन भी है, तुरंत देखते हुए बताइए। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की अभिलेख शाखा की स्थापना किस वर्ष किया गया? क्वेश्चन क्या है, the epigraphical branch of archaeological survey of India was established in. भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की ओर से जो उसकी अभिलेख शाखा है किस वर्ष स्थापित हुई, अठारह सौ पचासी, छियासी, सतासी या फिर अट्ठासी में? बताइए what is the right answer, बताइए भैया सही उत्तर क्या होगा।
बेसिक सा क्वेश्चन है, मैं आपको बता दूं कि इसी वर्ष के आसपास जो है बर्जेस, जेम्स बर्जेस जो है वो अपॉइंट हो रहे हैं as a director general of ASI. अब इतना मैं आप लोगों को मैं बता रहा हूं। क्या होगा आंसर यदि मैं कहूं तो इसका सही आंसर क्या होगा मेरे भाई? ऑप्शन नंबर बी, 1886 में, 1886 में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The Kailash temple at Ellora has how many subsidiary shrines? मतलब कि जो कैला, एलोरा का जो कैलाशनाथ मंदिर है उसमें कितने आनुषंगिक टेम्पल हैं, मंदिर हैं? ऑप्शन 3, 4, 5, 6। बताइए भाई कितने आनुषंगिक मंदिर हैं? कोई बता सकता है? 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, कितने हैं? कैलाशनाथ टेम्पल आज ही पढ़ाया है। बताइए भाई क्या होगा सही आंसर? बहुत बेसिक है भैया, कैलाशनाथ मंदिर मूलतः किस प्रकार का मंदिर था? अरे भाई पढ़ाया गया, पंचायतन टेम्पल पढ़ाया गया था आप लोगों को, पंचायतन टेम्पल। तो मुख्यतः उसमें 5 सबसिडरी जो श्राइन्स हैं उसके जो प्रमाण हैं वह देखने को मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, Kushanas mainly used which of the following metals for the coins issued? को कुषाण लोगों के द्वारा जो है साम्राज्य के द्वारा किस मेटल का जो प्रयोग है वह क्वाइंस के बनाने में किया जाता था? गोल्ड का, कॉपर का, सिल्वर का, ब्रॉन्ज का, इनमें से किसका किसका प्रयोग करते थे यह आपको बताना है। बताइए सही आंसर क्या होगा बताओ भैया, किसका किसका प्रयोग करते थे बताइए। टू सी थ्री होगा, क्या होगा? Three, A and B, gold and copper का प्रयोग कि गोल्ड एंड सिल्वर का प्रयोग। कुषाण काल में सिल्वर मिला है क्या कि कॉपर मिला है बताइए। कुषाण काल में ताम्र की जो मुद्राएं हैं वह, सॉरी जो आपका सिल्वर की जो मुद्राएं हैं वो मिली हैं क्या? चांदी की मुद्राएं कुषाण काल में हमें मिली हैं? देख लीजिएगा भैया, मुझे जहां तक ध्यान में आ रहा है वो यही आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ से। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि which of the following dynasties issued bilingual and biscriptal coins. वह कौन से ऐसे आपकी डायनेस्टीज हैं जिनके द्वारा बाईलिंगुअल एंड बाई स्क्रिप्ट कॉइन्स मिले। हाँ, एक मिला है, वो एक्सेप्शन है आपका। चलिए, तो ग्रीक के द्वारा, शक के द्वारा, पार्थियंस के द्वारा या फिर क्षत्रपास के द्वारा, तो किस, कौन से ऐसे राजवंश हैं जिन्होंने द्विभाषी और द्विलिपि सिक्के जो है जारी किए थे? बताइए भाई, सही उत्तर क्या होगा बताइए। देखिए, हम जो बात करते हैं ना, तो वहां मुख्यतः सिक्के आपके कुषाण काल के सर्वाधिक सिक्के जो है तांबे में बने हैं, लेकिन उनके इसके अलावा जो सिक्के हैं वो शुद्ध सोने के हैं, बाकी बहुत कम मात्रा में जो है आप जो कह रहे हैं एक वो एक्सेप्शन है। ठीक है, तो बाईलिंगुअल बाई स्क्रिप्ट की बात की जा रही है, तो किसके किसके द्वारा जारी किया गया यह आपको बताना है। Option number D, A B C D, Greek, Shaka, Parthians और क्षत्रपाज, इनके द्वारा जो है जारी किया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है आपका, पूरा क्वेश्चन करेंगे या फिर कोई एक बताइए भाई, पूरा क्वेश्चन करेंगे या फिर क्वेश्चन नंबर 50 तक ही रखें, क्योंकि समय आप लोगों के लिए देखिए समय कम बचा, जैसा आप सभी कहें, क्या आप पूरा क्वेश्चन करना चाहेंगे या फिर केवल 50 क्वेश्चंस तक करा के आपको छोड़ दे, बाकी आप लोग अपना रिवाइज कीजिए जैसा आप सभी कहें। Which of the following Indo-Greek rulers are depicted in the different ages from the young to old on their coins indicating their long rule? वह कौन सा ऐसा इंडो ग्रीक शासक है जो कि अपने कॉइन्स के ऊपर अलग-अलग सालों में अलग-अलग मुद्राओं में जो है उसको क्या किया गया है, डिपिक्ट किया गया है, जिससे पता चलता है कि उसका जो शासनकाल है काफी लंबा रहा। Option Menander, Strato second, Strato first या फिर एगोथा क्लीज। क्या सही आंसर होगा ये आपको बताना है, बताइए। ऑप्शन नंबर 4 होगा, जिस मतलब कि मेनांडर और स्ट्रेटो सेकेंड की मुद्राओं से इस प्रकार के जो प्रमाण है वह देखने को मिले। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पूरा क्वेश्चन करेंगे, वाह भाई। Which of the following river valley are located in Chhattisgarh? Chhattisgarh में कौन सी नदी घाटियां जो हैं जो कि वहां पर स्थित हैं? Option Jonk river, Shivnath river, Brahmani river और नर्मदा नदी। बताइए कौन सी वहां पर नदी घाटियां स्थित हैं, कहां पर? छत्तीसगढ़ में। बताइए।
Option number A Jonk and Shivnath, Jonk and Shivnath river जो है वह देखने को वहां पे मिलती है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है भैया? हाँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा कि stratigraphy refers the accumulations of strata that results from the combination of. जो स्ट्रेटिग्राफी है ये स्ट्रेटा का एक्यूमुलेशन है जिसके रिजल्ट से कॉम्बिनेशन किससे क्या बनता है, ज्योग्राफिकल डिपॉजिट्स का है, सिल्ट डिपॉजिट्स का है, एंथ्रोपोजेनिक डिपॉजिट्स का है या फिर डिपोजिशनल डिपॉजिट्स का है। What is the right answer? इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए भाई। Option number 3 geographical deposits होगा, ठीक है, और एंथ्रोपोजेनिक डिपॉजिट्स होंगे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो 3 है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए कि which of the following are the type of entryways. ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन प्रवेश द्वार का उदाहरण है? ऑप्शन प्रतोली, गोपुरा, तोरण और जगती। बताइए भाई इसका सही आंसर क्या होगा, यह आपको बताना है। ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन है, यदि आपने अभी इंडियन आर्किटेक्चर को पढ़ा होगा, टेम्पल आर्किटेक्चर, तो ये आप लोगों को बताया गया था। ऑप्शन नंबर सी, अरे भैया जगती जो है ये प्रवेश द्वार का भाग नहीं है। जब ग्राउंड के ऊपर एक उभरा हुआ उठा हुआ भाग जिसपे मंदिर का निर्माण हम करते हैं, यह जो भाग कहलाता है जिसपे नींव रखी जाती है, यह क्या होता है, जगती होता है। मंदिर कभी भी जमीन से शुरू नहीं होता, बल्कि एक हाइट के ऊपर एक प्लेटफॉर्म बनाया जाता है जिसके ऊपर उस मंदिर का निर्माण किया जाता है, उसी को जगती कहते हैं। और ये जगती एंट्री वेज नहीं है, प्रवेश द्वार नहीं है। So that's why the answer is pratoli, gopura and toran. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है कि which of the following are references styles. ठीक है, which of the following are references style, APA, MLA, ICT, GIS। बताइए भाई, ये अलग क्वेश्चन है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन संदर्भ लिखने की पद्धति है? एपीए है, एमएलए है, आईसीटी है या फिर जीआईएस है।
नहीं पता? एक मिनट, ये आपके आर्कियोलॉजी का ही क्वेश्चन है ना, एपीए और एमएलए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। हम्म, अब क्वेश्चन को ध्यान से सुनिए फिर आंसर कीजिए। Which of the following feature were introduced by Shungas in their art? Shunga काल में कौन सा जो फीचर है वो इंट्रोड्यूस किया गया? Stone as a medium, court patronage, introduction of human form in large scale, following linear rhythm. बताएं भाई, सही आंसर क्या होगा इसका, बताइए। कौन सा जो स्टाइल है वह स्थापित किया गया शुंगों के द्वारा? बताइए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई बता सकता है? आवाज पहुंच पा रही है आप लोगों के पास ना? B, A C D, A C D, ठीक है, केवल दो आंसर आए हैं। मेरे, मेरे हिसाब से सी होना चाहिए इसका, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ इसको लेके, तो आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। ए सी डी बता रहे हैं, स्टोन एज अ मीडियम, ठीक है, कोर्ट पैट्रोनाइज्ड नहीं है, introduction of human form in large scale. देखिए इसमें जो है साल भंजिका वगैरह का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहता है शुंग एज में। चलिए मैं इसको देख लूंगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। एक मिनट, हाँ क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनिए कि which of the following early farming site are located in Odisha. Which of the following early farming site are located in Odisha में स्थित अर्ली फार्मिंग साइट्स के जो नाम हैं वो आपको बताने हैं। गोलबई, चिरांद, देतली धुआ और या फिर भारती धुआ। बताइए भाई, बेसिक से क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से प्रारंभिक कृषि के पुरास्थल जो कि उड़ीसा में स्थित है, गोलबई है, चिरांद है, देतली हुड़ा है या फिर भारती हुड़ा है। इसका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। बताइए भाई, इसका सही आंसर क्या होगा? बेसिक से क्वेश्चन है ये, तो आप आसानी से कर पाएंगे। ए सी डी, भैया चिरांद वहां पे नहीं है, बाकी गोलबई हो गया, देतली हुड़ा हो गया, भारती हुड़ा हो गया, यह उड़ीसा के अर्ली फॉर्मिंग साइट के रूप में जाने जाते हैं। अगला question, which of the following temples are not constructed by Somvanshi rulers. वह कौन से सोमवंशी शासक हैं जिनके द्वारा ये जो मंदिर हैं उनका निर्माण नहीं किया गया? Lingaraj temple, Parashurameshwar temple, Brahmeshwar temple, Vaital temple. बताइए भाई, किनका निर्माण जो है उनके द्वारा नहीं किया गया, ये आपको बताना है। सोमवंशी राजाओं का लिंगराज, परशुरामेश्वर, ब्रह्मेश्वर या फिर बैताल मंदिर। बताइए किनका निर्माण उन्होंने नहीं किया? मेरे हिसाब से बी होना चाहिए, परशुरामेश्वर और ब्रह्मेश्वर टेम्पल। ठीक है, ब्रह्मेश्वर और परशुरामेश्वर टेम्पल जो है उनके द्वारा निर्माण नहीं किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको एक बार देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which of the following tools are from upper palaeolithic period. बहुत इंपॉर्टेंट है, किनका संबंध जो है उच्च पुरा पाषाण काल से है। रीटच्ड ब्लेड्स और एग्नेशियन ब्यूरिन्स और एग्नेशियन एंड स्क्रैपर्स और क्लीवर्स, किनका संबंध उच्च पुरा पाषाण काल से है, यह आपको बताना है। देखिए आज हम केवल आपसे क्वेश्चन नंबर 60 तक ही डिस्कस करेंगे, 60 तक, ठीक है, क्योंकि समय भाई देखो आप लोगों को भी पढ़ना है ना, क्योंकि मैं यदि पूरा समय यहाँ पे ले लूंगा तो बाकी आप लोग कब पढ़ेंगे ये बताइए। मुझे पढ़ाने में दिक्कत नहीं है, लेकिन रात में ही जो रिवीजन होता है रात में, क्योंकि कल आप लोगों का एग्जाम है, सर पे पूरा हेडेक रहेगा।
या फिर कहिए धीरे धीरे सब हम क्वेश्चन करा दें, हमको दिक्कत नहीं है। यदि आप लोग करना चाहें तो मैं करा दूं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सी बता रहे हैं मैक्सिमम बच्चे, ए बी सी। क्लीवर नहीं है, क्लीवर कब का है? ए बी सी बता रहे हैं, ठीक है, मतलब कि ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर थ्री। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि जो क्लीवर है ये कहाँ पे आ जाता है? अरे भाई हैंडेक्स एंड क्लीवर याद है, लोअर पैलेोलिथिक टूल्स के अंतर्गत आते हैं, कुछ याद है या फिर भूल गए? चलिए आगे चलते हैं कि which of the following journals are published by Indian Archaeological Society New Delhi. तो Indian Archaeological Society New Delhi के द्वारा पब्लिश किए गए जर्नल का नाम बताना है। पुरातत्व, एंशिएंट इंडिया, प्रागधारा या फिर पूरा प्रवाह, कौन कौन से जो जर्नल है उनका पब्लिकेशन इंडियन आर्कियोलॉजिकल सोसाइटी के द्वारा किया गया। आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं कि भैया क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये है कि कौन सी पत्रिका जो है भारतीय पुरातत्व परिषद जो कि पहले स्थापित की गई थी कहाँ पे, यह स्थापित की गई थी वाराणसी में, लेकिन बाद में जो जो हो गया इसका, तो ये कहाँ कौन कौन सी इसके जो द्वारा जो है ये शुरू किया गया, तो पुरातत्व और प्रागधारा, यही होगा ना, पुरातत्व एंड प्रागधारा जो है यह इसके द्वारा शुरू किया गया। चलिए ए, ए और बी, एंशिएंट इंडिया भी इसने शुरू किया था। एंशिएंट इंडिया देखना पड़ेगा, आप लोग कंफ्यूज कर रहे हैं हमें, एक बार इसको देख लीजिएगा भैया तब, ठीक है, तब इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से जो क्वेश्चन का आंसर है ये पुरातत्व और एंशिएंट इंडिया होगा, लेकिन निवेदन है कि आप लोग उसको एक बार देख लीजिएगा कि पुरातत्व और प्रागधारा होगा कि पुरातत्व एंशिएंट इंडिया होगा, प्लीज आप लोग इसको एक बार देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि which of the following sites are not excavated by A K Sharma. A K Sharma के द्वारा कौन सा पुरास्थल उत्खनित नहीं है? सिरपुर, ठीक है, पचराही, रजीम, राजिम या फिर मल्हार, ठीक है, कौन सा पुरास्थल जो है उनके द्वारा उत्खनित नहीं है, ठीक है। तो ए के शर्मा के द्वारा सिरपुर, पचराही, राजिम या फिर मल्हार जो है कौन सा पुरास्थल जो है वह उत्खनित नहीं है, यह आपको बताना है। बताइए भाई। जी हाँ, सी, राजिम और मल्हार। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है, सही से सुनिएगा फिर आंसर कीजिएगा कि Maya Mata uses the following terms for an episodal temple. जो माया माता है उन्होंने टर्म एपिसडल टेम्पल किसके लिए प्रयोग किया? ऑप्शन हस्ती पृष्ठ के लिए, दिव्य साला और हरंतारा, अजीब अजीब नाम दिए गए हैं। गज पृष्ठाकार मंदिरों के लिए मयमत में किन शब्दों का प्रयोग किया गया? हस्ती पृष्ठ, दिव्य श्रवित्र, साला, हरंतर। ये क्वेश्चन थोड़ा सा मेरे लिए भी कंफ्यूजनस है, बताइए भैया सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि the ash mound sites are reported from, ऐसे पुरास्थल जहां से हमें ऐश माउंड्स राख के टीलों के प्रमाण मिले। ऑप्शन कुपगल, बूंदीहल, वटगल, पल्लवरम। कहां से इस प्रकार के जो प्रमाण हैं वो हमें देखने को मिले हुए हैं? बताइए what is the right answer. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है भैया, बताओ कहां से इस प्रकार के प्रमाण मिले? राख के टीले किस काल से संबंधित है, जरा ये भी बता दीजिए हमें। जो राख के टीले हैं इनका संबंध किस काल से है ये बताइए। इसका सही आंसर होगा कुपगल और बुदिहल से एस माउंट्स जो है साइट्स हैं उनके प्रमाण मिले हैं। इनका संबंध किससे है एस माउंट साइट्स का? पहली बात कि मिलते कहाँ पे हैं, तो that is reported from southern India, southern India से प्राप्त होते हैं। और इनका संबंध किस काल से है? इनका संबंध जो है आपके नियोलिथिक फेज से है, नौ पाषाणिक पुरास्थलों से यह आपके प्राप्त होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपका कि which of the following, which of the following are not Harappan site? Farmana, Badli, Hansi और खाखरा कोट। कौन सा पुरास्थल जो है जिसका संबंध हड़प्पन पुरास्थल से नहीं है, यह आपको बताना है। बताइए what is the right answer. The right answer is option number 4, Hansi and Khakhra Kot. जबकि फरमाना एंड बादली जो है इनका संबंध हड़प्पा से है, लेकिन हांसी एंड खाखरा कोट जो है ये हड़प्पन साइट के रूप में नहीं जाने जाते। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि ल्यूनेट हार्वेस्टिंग, ल्यूनेट हार्वेस्टिंग लीजिए, हाँ, lunette harvesting tools along with long chert blades are reported from. ठीक है, इसके प्रमाण कहां से मिले हैं? ऑप्शंस आपके सामने है लोथल, सुरकोटदा, रंगपुर या फिर रोपड़। कहां से इस प्रकार के जो प्रमाण है वह हमें देखने को मिला हुआ है? The answer is option number A, अर्थात लोथल से, सुरकोटदा से और रंगपुर से ल्यूनेट हार्वेस्टिंग जो टूल्स हैं जिसके साथ हमें लॉन्ग चर्ट ब्लेड्स के जो प्रमाण है वो साथ में देखने को मिले हुए हैं। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन ये है हम्म, कि हड़प्पा सभ्यता का जो पुरास्थल है राखीगढ़ी, उसका उत्खनन किसके द्वारा किया गया? ऑप्शन बसंत शिंदे, सूरजभान, ए नाथ और या फिर एस मंजुल। किसके द्वारा जो है उसका उत्खनन किया गया? बताइए भैया। डी, ए सी डी। राखीगढ़ी का उत्खनन सूरजनाथ ने किया है, एस मंजुल ने किया राखीनाथ का, राखीगढ़ी का उत्खनन। ए सी डी आप लोग बता रहे हैं, मेरे हिसाब से इसका ए बी सी होना चाहिए, ए बी सी, ठीक है। राखीगढ़ी का उत्खनन जो है बसंत शिंदे, सूरज भान और एस नाथ होना चाहिए मेरे हिसाब से, अकॉर्डिंग टू मी। लेकिन आप लोग जो है उसका आंसर अलग बता रहे हो, ये कंफ्यूजन है भैया। चलिए मैं इसको देख लूंगा, आप लोगों के अकॉर्डिंग भी इसको मैं एक बार इसको मैं क्वेश्चन मार्क लगा देता हूं, आप लोग भैया इसको एक बार कंफर्म कर लेना फिर। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्नों की तरफ। ये क्वेश्चन पिछले साल ड्रॉप किया गया था, ठीक है। अग्निवेदिका के जो प्रमाण हैं यह कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आज के इस सेशन का अंतिम प्रश्न, अग्निवेदिका के जो प्रमाण हैं यह किस स्थल से प्राप्त हुए हैं यह आपको बताना है। कालीबंगा से, लोथल से, बनावली से या फिर मोहनजोदाड़ो से? बताइए भाई सही उत्तर क्या होगा?
ए, ए और बी, कालीबंगा से, लोथल से, ठीक है। मोहनजोदाड़ो से अग्नि वेदिका नहीं मिला है ना, चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन ड्रॉप किया गया था, ध्यान रखिएगा। अगले और अंतिम प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, क्लास को उसके पश्चात समाप्त करेंगे। क्वेश्चन क्या है कि इसके प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। फायर अल्टर्स के जो प्रमाण हैं, अग्नि वेदिकाओं के जो प्रमाण हैं, यह कहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। तो यह प्रमाण जो है आपके, एक मिनट, कालीबंगा, लोथल और आपका जो बनावली है वहां से प्राप्त हुआ है। 60 तक हमने बोला था ना, 60 तक कर लेते हैं। Question number 16, which of the following sites are situated in Tamil Nadu? Tamil Nadu में स्थित पुरास्थल का नाम बताना है, ठीक है। तमिलनाडु में स्थित पुरास्थल आपका नाम बताना है। ऑप्शन अतिरमपक्कम, गुडियम, अनंगवाड़ी या फिर संगनकल्लू, बताइए। चलिए बताइए भाई, अंतिम क्वेश्चन है, अब इससे ज़्यादा समय नहीं लेंगे। कहाँ से मिला हुआ है, मतलब कि तमिलनाडु में स्थित पुरास्थलों के नाम बताने हैं आपको, कौन कौन से। अनंगवाड़ी है आपका, संगनकल्लू है, गुडियम है, अतिरमपक्कम है, कौन कौन से पुरास्थल हैं। चलिए ए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, अतिरमपक्कम और गुडियम केव, ठीक है, ये आपके यहाँ पर स्थित है। बाकी जो आपके 40 क्वेश्चन हैं, आप लोगों ने हालांकि हमने आपको पीडीएफ और इसका आंसर की दोनों प्रोवाइड कराया ही था, वहां पे डिस्कस करिए, क्योंकि आपको आपके क्रॉस क्वेश्चन हैं, बाकी वो चीज़ें हैं, तो उसमें काफ़ी लंबा समय लगता है उनको डिस्कस करने में, ठीक है। तो बस आज फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही रखते हैं। अब आपका देखिए कल एग्जाम है, तो आप सभी मेरे भाइयों को, मेरी बहनों को, आप सभी को हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी के एग्जाम के लिए आपने अच्छी पढ़ाई की है, अपने ऊपर विश्वास रखिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है कि जब आप अपने एग्जाम में जाएं, हॉल में बैठें, तो अपने आप को शांत रखें, अपने दिमाग को स्थिर रखें, ना ही बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो, ना ही बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाएं, नहीं, अपने आप को शांत रखिए, पानी वगैरह अच्छे से पीजिए, ये भी नहीं कि इतना पी लीजिए कि बार बार वॉशरूम जाना पड़े, नहीं, अपने आप को काम रखिए, अच्छे रखिए।
मेरी चीज़ों को समझिए और आपने जितना पढ़ा है उस पर भरोसा रखिए। नहीं पढ़ा होगा तो एक दिन होने से कुछ नहीं होने वाला। जो पढ़ा है आपने, बेहतर पढ़ा है, अच्छा पढ़ा है, तो उस पर अपना फोकस रखिए और महादेव की कृपा आप सभी पर बनी है और आप सभी अच्छा करेंगे और अच्छा रिजल्ट आप सभी देंगे। तो आप सभी के लिए wish you all the very very best. आप अच्छा प्रदर्शन करें और अपने एग्जाम में आप सफलता प्राप्त करें। प्रभु महादेव से हमारी यही कामना है कि आप सभी अपने एग्जाम में सफलता प्राप्त करें। तो इसी बात पे बोलते हैं हर हर महादेव। मिलते हैं हम लोग कल की क्लास में। कल हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे कि आपका पेपर कैसा रहा। आप सभी से निवेदन ये, जितने मेरे भाई बहन इसमें जुड़े हैं, मुझे देख रहे हैं, कल अपना पेपर का रिव्यू हमें जरूर देंगे। कल हमें पेपर का रिव्यू दे देंगे कि आपका पेपर कैसा रहा, पेपर का पैटर्न कैसा रहा। और कोशिश ये जरूर कीजिएगा कि क्वेश्चन याद कर लीजिएगा कि क्वेश्चन एक ही दो क्वेश्चन यदि आप लोग याद करते हैं तो मुझे उसके आधार पर ये जो कट ऑफ होगा कि आपके एग्जाम में इस बार का कट ऑफ जाने की क्या संभावना है, ये हम आपको बता पाएंगे। तो पेपर पैटर्न कैसा रहा, पेपर का लेवल कैसा रहा, ये सब कुछ कैसा रहा, यदि आप बताएंगे तो कल नहीं तो परसों वाली क्लास में हम आपको एक वीडियो के माध्यम से ये बताने में सक्षम हो पाएंगे कि क्या कुछ पेपर रहा है, कट ऑफ जाने की क्या संभावना है, कितने नंबर तक आपका हो पाएगा, तो ये हम बताने में संभव हो पाएंगे। चलिए, तो आप सभी को एक बार फिर से wish you all the very best. प्रभु महादेव आपको सफलता प्रदान करें। मिलते हैं हम लोग नए बैच में, नए सेशन में, नए इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और झंडा गाड़ के। जय हिंद, जय भारत, हर हर महादेव।